भारत में रह रहे लगभग 70 करोड़ लोगों के लिए हैंडपंप पानी का एक कॉमन सोर्स है। लेकिन क्या कभी सोचा है कि हैंडपंप को ऊपर नीचे करने से पानी बाहर कैसे आ जाता है? आज हम हमारे हैंड से हैंडपंप बनाएंगे और साथ साथ वॉल्व, pressure और एनर्जी कंजर्वेशन के बारे में भी जानेंगे। एक बहुत सिंपल पंप हम बस एक पाइप से बना के वॉल्व कैसे काम करता है ये समझ सकते हैं। पाइप को बाल्टी में डालने पर पाइप के अंदर यहाँ तक पानी भर जाता है। पाइप में पानी का लेवल ड्रॉप ना हो, इसलिए बाहर निकालते समय हम पाइप को ऊपर से बंद कर देते हैं। अगर हाथ नहीं रखे तो पानी पाइप से निकल जाता है। फिर अंदर डालते समय खोला, फिर बाहर निकालते समय बंद कर दिया। ऐसे करके हमारा हाथ एक वॉल्व बन जाता है और पानी बाहर आ जाता है। हाथ को आराम देने के लिए हम इस पाइप के नीचे ऐसा वॉल्व लगा के भी पानी बाहर निकाल सकते हैं। इसमें एक्स्ट्रा कुछ नहीं, बस हमारा हाथ का काम ये सेलो टेप का फ्लैप कर रहा है। अगर आपके पास ये बने बनाए वॉल्व हो तो आप इससे ये सिरिंज हैंड पंप भी बना सकते हैं। इसके लिए आपको एक सिरिंज, दो वॉल्व्स, एक टी कनेक्टर और ये फ्लेक्सिबल ट्यूब चाहिए। सबसे पहले हम टी जॉइंट के तीनों तरफ फ्लेक्सिबल ट्यूब के छोटे-छोटे टुकड़े लगा देंगे। इससे टी कनेक्टर को हम सिरिंज और वॉल्व से जोड़ पाएंगे। अब इस तरफ हम सिरिंज कनेक्ट कर देंगे और सिरिंज के ठीक ऑपोजिट हम एक वॉल्व लगा देंगे। वॉल्व ऐसे लगाना है कि उसका वाइट एंड टी कनेक्टर की तरफ हो। इससे पानी नीचे से ऊपर तो जा सकता है, लेकिन उल्टी डायरेक्शन में नहीं जा सकता। इनमें फूंक मार के हम इन्हें चेक भी कर सकते हैं। अगर ब्लैक साइड से फूंक मारा तो हवा चले तो जाती है, लेकिन खींचने पर वापस नहीं आती। इसलिए हम इसे वन वे वॉल्व बोलते हैं। ये कुछ गाय भैंस के बाड़े के दरवाजे जैसा है, बाहर से खुल जाता है और गाय अंदर आ जाती है। ये दरवाज़ा दूसरी ओर से नहीं खुल पाता और पशु बाहर नहीं जा पाती। सिरिंज के सामने वाले साइड यानी ज़मीन से हमें पानी ऊपर खींचना है, मतलब पानी अंदर आना चाहिए लेकिन बाहर नहीं जाना चाहिए। इसलिए हमने ये वॉल्व को ऐसे कनेक्ट किया है। अब टी के इस तरफ भी हम एक वॉल्व लगा देंगे। इसका डायरेक्शन हमें ऐसा रखना है ताकि पानी तो बाहर जा सके लेकिन हवा अंदर नहीं आ सके। बस अब पाइप को पानी में डाल के जब हम पिस्टन को ऐसे ऊपर नीचे करते हैं तो हैंडपंप से पानी बाहर आ जाता है। जब हम पिस्टन को खींचते हैं तो ये नीचे वाला वॉल्व खुल जाता है और पानी सिरिंज के अंदर आ जाता है। इस समय ये सामने वाला वॉल्व बंद रहता है और हवा अंदर नहीं आ पाता। पिस्टन को नीचे दबाने पर ये आउटलेट वॉल्व से पानी बाहर आ जाता है। इस समय ये नीचे वाला वॉल्व बंद रहता है और पानी नीचे नहीं जा पाता। ये मेटल बॉल को अगर हम सिरिंज में डालें तो ये भी एक वन वे वॉल्व बन जाता है और इससे हम कुछ इस तरीके का पंप बना सकते हैं।
इन हैंड पंप्स में तो पिस्टन आउटलेट छेद के ऊपर है, लेकिन रियल हैंड पंप्स में पिस्टन आउटलेट वॉल्व के नीचे रहता है। जब पिस्टन ऊपर जाता है तब पानी हैंड पंप से बाहर आता है। ये पंप भी कुछ उसी तरीके से काम करता है।
इस पंप में दो वॉल्व्स है। पहला वॉल्व ये मेटल का टुकड़ा है और दूसरा वॉल्व पिस्टन में लगा हुआ ये सेलो टेप है। जब हम पिस्टन को ऊपर खींचते हैं तो बॉटल के अंदर pressure कम हो जाता है, जिसके वजह से ये मेटल का वॉल्व खुल जाता है। इस समय पिस्टन में जो सेलो टेप वाला वॉल्व है वो बाहर के एयर pressure के वजह से बंद हो जाता है और हवा बाहर से अंदर नहीं आ पाती। तो ऐसा खींचने पर पानी नीचे के वॉल्व से ऊपर आ जाता है। अब हम जब पिस्टन को नीचे लेके जाते हैं तो पिस्टन का सेलो टेप वाला वॉल्व खुल जाता है और पानी नीचे से ऊपर आ जाता है। इस समय ये मेटल वाला वॉल्व बंद रहता है और पानी नीचे नहीं आ सकता। अब वापस खींचने पर पानी हमारे नल से बाहर आ जाता है।
पानी नीचे से ऊपर आ रहा है, यानी उसकी पोटेंशियल एनर्जी बढ़ रही है। ये एनर्जी हमारे मसल से मिलती है। पंप्स के कई सारे वेरिएशन हम आसपास के चीज़ों से भी बना सकते हैं। लेकिन अगर ग्लास में ही पानी खत्म हो गया तो ये पंप किस काम का? ठीक इसी तरह अगर हैंडपंप को ज़मीन से मिलने वाला पानी ख़त्म हो गया तो 70 करोड़ लोगों को पानी मिलना मुश्किल हो जाएगा। तो चलिए इस ग्राउंड वाटर या भूजल को थोड़ा समझ लेते हैं और आज से ही इसे सुरक्षित रखने की एक कोशिश करते हैं। धरती के नीचे पत्थर और उनके क्रैक्स में पानी जमा रहता है, जिसे हम ग्राउंड वाटर बोलते हैं। ये ग्राउंड वाटर हमारे इस्तेमाल करने पर कम हो जाता है। बरसात का पानी नीचे रिसकर इसे फिर से भर देता है। प्रॉब्लम तब आती है जब हम इस पानी को बहुत बर्बाद कर देते हैं और बारिश के साफ पानी को सीमेंट के ज़मीन बनाकर नीचे नहीं जाने देते। इतना ही नहीं, खूब सारा कीटनाशक और केमिकल्स का इस्तेमाल करके हम इस नीचे जा रहे पानी को विषैला बना देते हैं। हमारे रोज़ के एक्शंस डिसाइड करेंगे कि ये ग्राउंड वाटर कैसे रहेगा। खाना बर्बाद किया तो लोगों को खाना कम पड़ेगा, इसलिए खेतों में ज़्यादा कीटनाशकों का इस्तेमाल होगा और पानी विषैला हो जाएगा। अगर ज़रूरत से ज़्यादा सामान खरीदा तो उन्हें बनाने के लिए ज़्यादा पानी का उपयोग होगा, जिससे पानी का लेवल ड्रॉप हो जाएगा। जितनी खुली जगह की सीमेंटिंग करेंगे उतना ही ग्राउंड वाटर की फिर से भरपाई नहीं हो पाएगी। तो ये ज़्यादा रोटी, कपड़ा और मकान का लालच ही है जो इस ग्राउंड वाटर को बर्बाद कर दे रहा है। अगर हम इस बात को दिमाग में रखकर पानी का रीयूज़ करें, बारिश के पानी का संग्रहण करें, खाना और ज़रूरत के सामान को आवश्यकता के हिसाब से खरीदे, तभी हमारा ये पानी सुरक्षित रह पाएगा। और अगर पानी सुरक्षित तो हम सुरक्षित। रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए ना उबरे, मोती मानस चून। हाथ हाथ को आराम देने के लिए हम इस पाइप पाइप को पाइप को बाल्टी में डालने पर पाइप के अंदर यहाँ तक पानी भर जाता है। इतना ऊपर आएगा।